हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे हिमाचल प्रदेश का इतिहास from Jogta academy book. Okay, so chapter number one हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, तो आज हम करेंगे चैप्टर नंबर टू हिमाचल प्रदेश का इतिहास। सो देखते हैं प्रागैतिहासिक काल व हिमाचल। प्रागैतिहासिक काल में लिपि का विकास नहीं हुआ था। इस समय मानव के कोई लिखित स्रोत हमें नहीं मिले हैं। हम केवल पुरातात्विक स्रोतों पर ही इस अवधि के लिए निर्भर थे। इस अवधि को तीन भागों में बांटा गया है: पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नवपाषाण काल। पेलियोलिथिक, नेक्स्ट है मेसोलिथिक, नेक्स्ट है न्यूलिथिक। ओके, सो पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। फर्स्ट है पुरापाषाण काल। हम इस समय मानव एक शिकारी के रूप में था जो जानवरों की तलाश में इधर-उधर भटकता रहता था तथा पत्थरों के बने औजारों का उपयोग करता था। 1951 में सिरसा नदी के दाएँ ओर दाएँ ओर ओलाफ प्रफुर प्रफुर को पत्थरों से बने खुरपे प्राप्त हुए हैं। 1955 में बीबी लाल ने गुलेर देहरा, ढलियारा तथा कांगड़ा से आदि सोन प्रकार के 72 पत्थरों से बने औजार प्राप्त किए। डॉक्टर जी सी महापात्रा ने भी सिरसा नदी घाटी और कांगड़ा में उत्तर पाषाण काल के बने औजार के अवशेष खोजे। 1974 में सिरमौर की मारकंडा नदी के सुकेती क्षेत्रों में भी कुछ अवशेष प्राप्त किए गए हैं। इन सभी तथ्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि पूरा पाषाण काल में भी हिमाचल में लोगों का वास था। मध्य पाषाण काल एवं नव पाषाण काल। इस काल में मानव ने नदी के आसपास स्थायी जगहों पर रहना आरंभ कर दिया तथा स्थायी कृषि और सभ्यताओं का उद्गम इस अवधि के दौरान हुआ। इस कालखंड में पशुओं को भी पाला गया। कुत्ता, भेड़, बकरी, भैंस। रोपड़ में कोटला, निहंग में नवपाषाण युग के प्रमाण मिले हैं। सिंधु सभ्यता व हिमाचल। जब सिंधु घाटी के लोग सब जगह फैलने लगे तो उन्होंने कोलार के लोगों को वहाँ से खदेड़ दिया। वो लोग उत्तर की ओर भागे और हिमालय घाटी में आ गए। कोल हिमाचल प्रदेश के मूल निवासी माने जाते हैं, जिन्होंने नवपाषाण युगीन संस्कृति की नींव डाली थी। इसका प्रमाण हमें कुमायूं के चंद्रेश्वर, सोमेश्वर और छत्तीस की चट्टानों पर अंकित मूर्तियों से सिद्ध किया जा सकता है। किरात। किरात कोल जाति के बाद यहाँ आने वाली दूसरी जाति थी। ऋषि वशिष्ठ ने उन्हें शिशन देव, लिंग देवता की पूजा करने वाले कहा है। महाभारत में किरातों को हिमालय के निवासी बताया गया है। वन पर्व में किरातों का निवास स्थान हिमालय को बताया गया है। कालिदास के रघुवंश में भी किन्नरों का उल्लेख मिलता है। नाग। नाग जाति के लोग हिमाचल की पहाड़ियों में बसते थे। मंडी के पंचवत वक्त्र शिव मंदिर में नागों की दस फुट ऊँची मूर्तियाँ हैं। हड़प्पा की मोहरों में नाग देवता को दिखाया गया है। महाभारत में अर्जुन ने नागराज वासुकी की उलूपी नामक नाग कन्या से गंधर्व विवाह किया था। वैदिक काल में उन्हें आर्यों के ने दास, दस्यु या निषाद कहा। वैदिक काल के उत्तरार्ध साहित्य में उन्हें किन्नर, नागा और यक्ष नामों से पुकारा गया है। कोल लोगों को मुंडा भी कहा जाता है, जो शायद हिमाचल के सबसे पहले और वास्तविक निवासी हैं। वेदों के अनुसार उनका राजा शांबर बहुत शक्तिशाली था, जिसके पास 99 मज़बूत किले थे। यह माना जाता है कि प्रागैतिहासिक काल में आर्यों ने अपना केंद्रीय प्रवास छोड़कर यहाँ आ गए थे। आर्यों की एक टुकड़ी ने पामीर को पार कर कश्मीर और उसके बाद हिमाचल में प्रवेश कर लिया। उस टुकड़ी को खश या क्षत्रिय नाम से जाना जाने लगा। यह युद्ध में निपुण लोग थे। जब यह पूर्वतः पूर्णतः यहाँ बस गए तब इन्होंने खुद को परिवार और गाँव में संगठित किया। उनके मुखिया को मावी अथवा मावना कहा जाता था। समय के साथ मावना ने खुद को जनजातीय गणतंत्र में विकसित किया, जिसे जनपद कहा जाता था। आर्यों की दूसरी टुकड़ी, जिसे भारतीय आर्य भी कहा जाता था, ने मध्य एशिया को छोड़कर दक्षिण की तरफ़ रुख किया। उन्होंने ईरान को पार कर हिंदू कुश होकर सिंधु घाटी में प्रवेश किया। इन्होंने सिंधु घाटी को सप्त सिंधु अथवा सात नदियों की भूमि का नाम दिया। उन्होंने विकसित नगरों में रहने वाले सभ्य लोगों को भी पीछे छोड़ दिया। अब उन्होंने पंजाब को पार करके हिमालय में प्रवेश किया। वनवासी जिन्हें आर्य दस्यु बुलाते थे, उन्होंने शांबर के नेतृत्व में बहुत प्रतिशोध प्रदर्शित किया। दिवोदास आर्य का राजा था, जिसने 40 साल तक शांबर के साथ युद्ध किया तथा शांबर के 99 किले तबाह किए तथा जीत हासिल की और यहाँ बसने लगे। आदि मानव हिमाचल की पहाड़ियों के धरातल में रहते थे। बाणगंगा व्यास घाटी कांगड़ा में, सिरसा नालागढ़ बिलासपुर सतलुज की घाटी, सिरमौर की मारकंडा घाटी। नेक्स्ट है वैदिक काल। वैदिक काल में आर्यों के शक्तिशाली राजा ययाति ने सरस्वती नदी के किनारे अपने राज्य की नींव रखी। इसके बाद उसका पुत्र पुरु इस राज्य का शासक बना। दशराग युग ऋग्वेद के अनुसार दिवोदास के पुत्र सुदास का युद्ध दस आर्य तथा अनार्य राजाओं के बीच हुआ था। सुदास की सेना का नेतृत्व सेनापति गुरु वशिष्ठ ने किया, जबकि अन्य राजाओं का विश्वामित्र ने। इस युद्ध दस राजाओं पुरु राज्य पराजित हो गए अथवा सुदास ऋग्वैदिक काल का सबसे शक्तिशाली राजा बन यह युद्ध रावी नदी के किनारे हुआ।
हुआ था। वैदिक काल के अंत के वर्षों में हिमाचल में साधु संतों का आगमन हुआ। सिरमौर की रेणुका झील का संबंध जन जमदग्नि ऋषि व परशुराम से है। मणिकर्ण कुल्लू वशिष्ठ कुंड का संबंध ऋषि वशिष्ठ से है। बिलासपुर की व्यास गुफा व्यास व्यास ऋषि से संबंधित है। शिमला के जुब्बल क्षेत्र का हाटकोटी मंदिर पांडवों से संबंधित है। मंडी का संबंध मांडव्य ऋषि से है। महाभारत काल व हिमाचल। ऋग्वेद काल में हिमाचल को हिमवंत कहा गया। महाभारत में पांडवों ने अज्ञातवास का समय हिमाचल की ऊपरी पहाड़ियों में व्यतीत किया। भीम ने कुल्लू में हडिम्ब राक्षस को मारकर उसकी बहन हडिम्बा से विवाह किया। कुल्लू में आज भी माता हडिम्बा का पैगोड़ा शैली का भव्य मंदिर है। कुल्लू में हडिम्बा व भीम की विवाह गाथा आज भी लोगों द्वारा गाई जाती है। उनका पुत्र घटोत्कच था, जिसने महाभारत के युद्ध में पांडवों का साथ दिया और फिर गति को प्राप्त हुआ था। इस काल में चार जनपदों का वर्णन मिलता है।